आज
थ्री टू वन के बाद क्या होता है? गो।
आज गगन एक ऐसी कहानी जो शायद पिछले पंद्रह साल में भारतीय cricket का सबसे अपसेट, शॉकिंग और हौसले तोड़ने वाली हार थी। आज कहानी है दो हज़ार सात वर्ल्ड कप की, क्योंकि दो हज़ार सात वर्ल्ड कप में ना सिर्फ भारत पहले दौर में बाहर हो गया, बल्कि कई सपने टूटे, कई सपने टूटे।
बिल्कुल,
Rahul Dravid, सौरव गांगुली, ये लोग वर्ल्ड कप नहीं जीत पाए। Greg Chappell की कोचिंग को लेकर जो विवाद हुए, जो टीम में ओपन लड़ाइयां हुई, और उसके कुछ महीने बाद Rahul Dravid को कप्तानी छोड़नी पड़ी। साथ ही साथ पाकिस्तान की टीम भी बाहर हुई थी, और अगर आपको याद होगा तो bob वुल्मर, पाकिस्तान के कोच, उनकी मौत वर्ल्ड कप के दौरान, मैं वहीं था, और किस तरह पाकिस्तान टीम मैच फिक्सिंग के घेरे में भी आई थी।
आप तो वहीं थे विक्रांत। बिल्कुल। और
आज वो सारी की सारी कहानी हमने याद करनी है, क्योंकि कई बार होता है गगन की हार से आप सबक लेते हैं, और शायद वो एक ऐसा अध्याय था, एक ऐसा चैप्टर था, डार्क चैप्टर इंडियन cricket का, जिसके बाद से भारतीय cricket फिर ऊपर ही गई।
सचिन Tendulkar ने तो कहा भी ना कई बार आपसे बातचीत में कि दो हज़ार सात का वो वर्ल्ड कप मेरे ज़िंदगी का, मेरे करियर का सबसे डिप्रेसिंग मोमेंट था।
बिल्कुल
और विक्रांत, आप तो वेस्ट इंडीज़ में थे, हमें याद है कि हम लोग जब आज तक में इतने एक्साइटमेंट के साथ, आपको याद होगा कि हम लोग मुंबई गए थे कप लेकर आना रहे, और वो गेटवे ऑफ इंडिया से सामने ताज से जब वो टीम जा रही थी, टीम बस में बैठ रही थी और सामने आज तक का एक शो हो रहा था, तो वहाँ से उस उत्साह के साथ, उस एक्साइटमेंट के साथ हमने वो अभियान शुरू किया था।
बिल्कुल, कप लेकर आना ले, बिल्कुल।
वो टीम जब बाहर हुई तो उसके बाद तो इतना डिप्रेसिंग माहौल था ऑफिस में, मतलब ये हाल होता था कि ऑफिस में हमारे स्पोर्ट्स डेस्क के सामने कोई भी निकलता हुआ चला जाता था कि यार आप लोगों का तो अब काम खत्म हो गया, आज आपका शो तो नहीं जा रहा है।
हिंदुस्तान में तो मतलब मार कुटाई हो गई थी, मतलब cricket बंद होने की बात हो गई थी कि हिंदुस्तान में cricket ही खत्म हो जाएगी।
जी जी। हिंदुस्तान में cricket, सचिन ने तो सोचा था कि मैं cricket से संन्यास ले लूं।
बिल्कुल, और वाकई में एक फेज आया था, एक महीना वो बिल्कुल चुप करके घर बैठे थे, फिर उसके बाद सचिन का एक बयान ऐसा आया जिसने शायद इंडियन cricket की तस्वीर बदल दी।
बिल्कुल
सचिन Tendulkar ने वाहिद एक ही बार एक बयान ऐसा दिया था जो अनएक्सपेक्टेड था, लेकिन उन्होंने कहा कि अगर मैं तब नहीं करता वो बयान तो शायद भारतीय cricket डूब जाती। तो मैं थोड़ा आपको पीछे लेकर चलता हूं। ये महीना था फरवरी, ये महीना था फरवरी दो हज़ार सात, और फरवरी का एंड था, शायद आखिरी हफ्ता था। अच्छा, आज तक पर हमने तैयारी की थी जनवरी के पहले हफ्ते में, और मुझे याद है कपिल देव का जन्मदिन था छह जनवरी को। आ, मैं कॉन्ट्रैक्ट लेकर कपिल पाजी के ऑफिस गया था, लेट हो गया था, उन्होंने डांटा, लेकिन जब मैंने फूलों का गुलदस्ता दिया तो एज यूजुअल पाजी जो है वो बड़े दिल वाले, उन्होंने बिठाया।
जी।
कपिल देव को साइन किया था पहली बार आज तक चैनल ने,
सेलेक्टर आप हमने लॉन्च किया था।
सिलेक्टर आप हमने लॉन्च किया, और कपिल देव को जिस तरह से हमने लॉन्च किया था बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि वर्ल्ड कप विनर, और हर कोई कह रहा था कि उन्नीस सौ तिरासी की जीत दो हज़ार सात में रिपीट होगी, क्योंकि उस टीम में बहुत बड़े बड़े नाम थे।
Rahul Dravid कप्तान थे उस टीम में, सौरव गांगुली थे, Rahul Dravid थे, Sachin Tendulkar, वीरेंद्र Sehwag, युवराज सिंह, जहीर खान, हरभजन सिंह, मतलब आप नाम लीजिए, हर वो खिलाड़ी था। और उस वक्त तो ये कहा जा रहा था कि दो हज़ार सात में चूंकि वेस्ट इंडीज की विकेटें तकरीबन तकरीबन इंडिया जैसी बन चुकी थी,
पिछले बीस साल के भारतीय cricket के जितने सितारे हो सकते हैं वो उस टीम में थे।
और दो हज़ार तीन वर्ल्ड कप में भारत रनर अप था, ये ना भूलें। तो चार साल बाद आप मतलब वर्ल्ड कप फाइनल खेलने के बाद जब वेस्ट इंडीज गए हैं, वो पिचेस आपको रास आती हैं, आपको ये तो यकीन था कि यार टीम कुछ ना कुछ तो करेगी। अच्छा हुआ क्या, जैसे गगन ने कहा, आ, हमारे जो चैनल के एडिटर थे सुप्रिया प्रसाद, उन्होंने बातों बातों में याद है एक हमने एक प्रोग्राम किया था, पंद्रह खिलाड़ी पूरा देश। मतलब ये था कि वर्ल्ड कप जिस दिन टीम ने बॉम्बे असेंबल होना था उससे एक दिन पहले, चूंकि खिलाड़ी अपने अपने घरों में थे, मतलब जैसे युवराज सिंह चंडीगढ़ में थे, हरभजन सिंह जलंधर में थे, तो आज तक और इंडिया टुडे, उस वक्त हेडलाइंस टुडे होता था, पंद्रह एंकर्स, बड़े बड़े चेहरे जो हैं उन सब खिलाड़ियों के शहरों में थे और एक एक घंटा हर शहर में था। मैं चंडीगढ़ में था, योग पाजी युवराज के फादर, उनके साथ डी ए वी कॉलेज चंडीगढ़ में हमने शो किया। तो करते करते रात को दस बजे दीपक चौरसिया एंकर थे और दस तक में दीपक चौरसिया स्टूडियो में थे और पंद्रह के पंद्रह एंकर्स पूरे शहरों में थे, जहां जहां से पंद्रह खिलाड़ी चुने गए थे। उसके बाद अगले दिन बॉम्बे में टीम जब जा रही है, गगन प्रोड्यूसर थे उस शो के, मुझे याद है, गेटवे ऑफ इंडिया पर कपिल देव के साथ मेरे सहयोगी थे समीप राजगुरु, उन्होंने शो किया था कप लेकर आना रे।
और ये वो जगह है विक्रांत जहाँ दो हज़ार आठ में एक साल बाद जब वहाँ ताज में वो आतंकी हमला हुआ, उसके बाद से वहाँ शो होने बंद हो गए।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन वहाँ पर आज तक का रात में दो घंटे का शो रहा, सामने से टीम बस में टीम जा रही है वर्ल्ड कप खेलने के लिए भारतीय टीम, और आज तक का शो सामने चल रहा है। तो बहुत बड़ा मोमेंट था, बहुत बड़ा शो था वो।
और उस प्रोग्राम का नाम था, जो हमने कैंपेन होता ना हर हर वर्ल्ड कप, उस वर्ल्ड कप में आज तक का नाम था कप लेकर आना रे। ये खिलाड़ियों के लिए होता ना, पूरे देश की का जज्बा था। और Kapil Dev Gateway of India पर उन्होंने कहा था कि मैं इसी शहर में वर्ल्ड कप लेकर आया था नाइनटीन एटी थ्री जीत के प्रूडेंशियल कप, और इसी शहर से टीम चूंकि जा रही है और कप लेकर आना रे। और उसके बाद हुआ, मुंबई में रात को टीम निकली थी क्योंकि वेस्ट इंडीज जाने के लिए आपको दो बजे ब्रिटिश एयरवेज की फ्लाइट लंदन के लिए लेनी थी मुंबई से, और लंदन से टीम ने जाना था जमैका, किंगस्टन।
जी। तो नौ साढ़े नौ के आसपास मुझे याद है कि वो शो चल ही रहा है और उधर से टीम खिलाड़ी आ रहे हैं ताज से और बस में बैठ रहे हैं और वहाँ से एयरपोर्ट की तरफ जा रहे हैं।
बिल्कुल हाँ, और Greg Chappell कोच थे और टीम ने सिर्फ ताज होटल, जो ताज महल जिसे कहते हैं, वहां से एयरपोर्ट तक एक बीच में उन्होंने रास्ते में बस रुकी थी, वो रुकी थी सिद्धि विनायक मंदिर में। सिद्धि विनायक मंदिर में खिलाड़ी उतरे, उन्होंने दर्शन किए, और होता ना पूरा देश जुड़ा हुआ था। आप आप सोच नहीं सकते उस वक्त देश में क्या माहौल था। शायद आप में से कुछ लोग आ, को याद आएगा, कुछ लोग नहीं याद कर पाएंगे, या कुछ लोगों को पता नहीं होगा, इल्म नहीं होगा। पूरा देश रात को टेलीविजन देख रहा था कि ये टीम बस पहुंच गई सिद्धि विनायक। वहां से रात को टीम पहुंची आ, Mumbai international airport. तो ब्रिटिश एयरवेज की फ्लाइट उड़ती है मुंबई से लंदन। यहां से मैं और मेरे सहयोगी जो कैमरा पर्सन थे संजय चौधरी, हमने जी, और मैं दिल्ली से गया था, वही ब्रिटिश एयरवेज दिल्ली लंदन, और लंदन में तीन चार घंटे का हॉल्ट था और वहां से एक ही फ्लाइट जानी थी आगे एयर जमैका, जो पहले किंगस्टन उतरनी थी और किंगस्टन से इंटरनल एक छोटी फ्लाइट लेके हमें जाना था मॉन्टेगो बे, क्योंकि मॉन्टेगो बे वो जो जेम्स बॉन्ड की मूवीज में भी आपने देखा होगा, वहां पर भारतीय टीम के प्रैक्टिस मैचेस थे और ट्रिलॉनी करके एक छोटा सा वहीं पे ग्राउंड नया बना गया था, वहां पर ओपनिंग सेरेमनी होनी थी।
आप भी उसी रात गए थे? जी जी।
तो खैर लंदन में जब खिलाड़ी थे और उस उस फ्लाइट में मैं वाहिद रिपोर्टर था गगन, मैं और मेरे कैमरा पर्सन संजय चौधरी थे और सौरव गांगुली, ये सब खिलाड़ियों से हम मिले और बड़े एक्साइटेड। ऑब्वियसली ये लोग बिजनेस क्लास में और हम पीछे कैडल क्लास में। फ्लाइट उड़ी और मतलब उस उस फ्लाइट में मैं बस ये सपने लेता जा रहा था कि यार हो सकता है कि इसी फ्लाइट में वापस आना है टीम के साथ, क्योंकि कब तो लेकर आना है।
ये टीम कब लेकर आ।
और कुदरती हमारी जो बुकिंग्स थी वो इंटरनल भी वेस्ट इंडीज में टीम फ्लाइट्स में थी और टीम होटल में हमारी बुकिंग थी। हालांकि होटल बड़े महंगे थे वेस्ट इंडीज, तो आपको पता है। खैर फ्लाइट लैंड होती है किंगस्टन में, और किंगस्टन में क्योंकि टाइम जोन का बहुत फर्क है, आ, शाम के छः या सात बजे थे जब एयर जमैका लैंड हुई किंगस्टन में, और वहां से इंटरनेशनल फ्लाइट से उतरकर, क्योंकि क्या होता है वर्ल्ड कप ओलंपिक्स जैसा तो नहीं है, लेकिन वर्ल्ड कप में उन्होंने तैयारी बड़ी की थी वेस्ट इंडीज क्रिकेट बोर्ड ने, तो वहां से गगन
मुझे याद है कि बीच पर एक कुछ तस्वीरें आपने भेजी थी जिसमें सारे क्रिकेटिंग नेशंस के कप्तान थे, वो ट्रॉफी अनवील की गई थी और बड़ा शानदार खूबसूरत नज़ारा था।
कप्तान थे, हाँ बिल्कुल मेरे पास है वो तस्वीर, मैं आपको दिखाता हूं अभी। अच्छा उसमें क्या हुआ गगन, हम उतरे किंगस्टन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे उतरे और वहां से डोमेस्टिक फ्लाइट लेनी थी। तो अब उनका वेस्ट इंडीज बोर्ड का देखिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने इंटरनेशनल एयरपोर्ट इंटरनेशनल जैसे ही वो टर्मिनल पर फ्लाइट लैंड होती है तो जो पैसेंजर्स हैं वो तो चले गए, टीम ऑफिशियल्स और जैसे मैं और मेरे कैमरा पर्सन थे, हमें वहीं से नीचे उतारकर पैदल चलाकर तकरीबन सौ मीटर हम पैदल चले। डोमेस्टिक जहाज जो था एयर जमैका का, वो अलग से वेट कर रहा था, उसी फ्लाइट में टीम ने जाना है और उन्होंने कहा इमिग्रेशन आपकी मोंटेगो बे में होगी।
अच्छा,
खैर हम उस फ्लाइट में, और क्या मुझे अभी भी याद है सौरव गांगुली और ये सब हम साथ साथ चल रहे थे, हरभजन सिंह, युवराज सिंह। सौरव ने उस वक्त चलते चलते में सौ मीटर में एक ऐसी बात कही जो मुझे उस वक्त समझ नहीं आई, आज मैं रिलेट कर पाता हूं। मैंने कहा दादा मजा आएगा, क्योंकि सौरव गांगुली का कमबैक हुआ था टीम में, टीम से बाहर थे, कमबैक हुआ था उनका। मैंने कहा दादा पिछली बार आप कप्तान थे, रनर अप थी टीम, इस बार तो कप लेकर जाना है। सौरव ने कुछ बोला नहीं, नॉर्मली तो you know, और थके हुए थे, मुझे लगा थके हैं शायद, क्योंकि आठ घंटे पहले मुंबई से लंदन, फिर आठ घंटे लंदन से किंगस्टन, मैंने कहा शायद थके होंगे। सौरव ने कुछ नहीं बोला। सौरव ने ना थोड़ा आगे चलते हुए मुझे कहा कि विक्रांत इस वर्ल्ड कप में कुछ भी हो सकता है। मैंने कहा मतलब?
लेने के देने भी पड़ सकते हैं। मुझे समझ नहीं आया क्योंकि Greg Chappell और उनका वो चल रहा था। खैर हम फ्लाइट में चढ़ गए। उसके बाद वो फ्लाइट सिर्फ ये प्लेयर्स और हम लोग थे। फ्लाइट लैंड होती है मॉन्टेगो बे, आधे घंटे या बीस मिनट की फ्लाइट थी। फ्लाइट लैंड हुई और वो जिस टर्मिनल से हमें हॉल से निकाला गया तो वहाँ पर बॉब मार्ले के गाने बज रहे थे। वहाँ के जो you know dancers और सिंग ऐसे सिंगर्स हैं और uh, सबकी माला पहना कर सबका uh, उन्होंने welcome किया। उसे कहते थे L O C, local organising committee world cup. अच्छा, हम लोगों को भी मालाएं पहना दी गई और uh, बड़ा मज़ा आया। मैं कहते ना गूज बम्प्स होने शुरू हो गए, वाह यार। उसके बाद इमिग्रेशन फटाफट करते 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 हो गया। हम लोग पहुंचे जिस रिजॉर्ट में हम ठहरे थे। टीम होटल एक और था, टीम किसी और रिजॉर्ट में ठहरी हुई थी और टीम ने वहां पंद्रह दिन रहना था मॉन्टेगो बे में। और वो वहां तो आप रिजॉर्ट्स का अंदाज़ा लगाइए कि बहुत बड़े बड़े लोग जो हैं वही आकर छुट्टियां मनाते थे। उसके बाद इनके दो प्रैक्टिस मैचेस हुए। उसके बाद ट्रिलॉनी में दस बारह दिन बाद ओपनिंग सेरेमनी थी और मैं तस्वीर ढूंढने की कोशिश करता हूं, अगर मुझे वो तस्वीर मिल पाए तो मुश्किल है इतनी, पता नहीं। हम्म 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 वो तस्वीर लेकिन बड़ी
तो ग्यारह साल हो गए, ग्यारह सौ फोन तो चेंज कर लिए होंगे वैसे आपने, लेकिन वो तस्वीरें कुछ आपने सेव कर रखी
नहीं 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 वो तस्वीर मैंने फेसबुक या कहीं से अपने से मैंने उस दिन सेव की थी और डाली थी। और इस दौरान ये भी बता दूं आपको कि मॉन्टेगो बे में ही होली भी हुई थी और वहाँ की जो इंडियन कम्युनिटी थी उन्होंने हमें बुलाया था।
जी
मैं और निखिल नाज हम हम दोनों गए थे। वो भी मैंने इंस्टाग्राम पे वो तस्वीर डाली हुई है। ग्यारह साल पहले हम थोड़े जवान भी दिखते थे, नहीं अभी
पहले भी
तब दिखते थे। खैर होली हुई, ये हुआ वो हुआ और इंतज़ार थोड़ा हुआ। ट्रिलॉनी में गगन आ, आ, जब टीम ओपनिंग सेरेमनी के लिए पहुंची तो उनके बहुत बड़े रेगे सिंगर, रास्ताफेरियन सिंगर थे, रेगे म्यूजिक, मैं नाम उनका भूल रहा हूँ, उन्होंने परफॉर्म भी किया। चलो जी, ओपनिंग सेरेमनी हो गई। उसके बाद अगले दिन फ्लाइट उड़ती है मॉन्टेगो बे से भारत की टीम की Port of Spain, Trinidad and Tobago की राजधानी। अच्छा, वहां पर हर वेस्ट इंडीज हम कह देते हैं वो कैरेबियन मुल्क हैं सारे, वो छोटे छोटे मुल्क हैं। जमैका एक अलग मुल्क है। उसके बाद हम आ गए ट्रिनिडाड एंड टोबैगो जो कि ब्रायन लारा का मुल्क है, प्रिंस चार्ल्स जिनको कहते हैं। तो अपना हम पहुंच गए वहां पे। वहां पे टीम ने प्रैक्टिस मैच एक आधा शायद वहां खेला। उसके बाद पहला ही मैच इंडिया का बांग्लादेश के साथ।
जी।
और बांग्लादेश तो क्या टीम है, कुछ टीम नहीं है बांग्लादेश की तो, मतलब बूंदियां उड़ा देंगे हम, इस तरह का माहौल था। लेकिन गगन टीम में फूट थी। पहला मैच बांग्लादेश के खिलाफ और भारत ने दो सौ पच्चीस तीस रन ही बनाए थे शायद, या एक सौ नहीं एक सौ अस्सी नब्बे रन ही बनाए थे।
जी।
सौरव गांगुली ने शायद बनाए थे रन।
और स्लो बैटिंग की थी उन्होंने, और बाकी जो खिलाड़ी हैं वो आउट हो गए। लेकिन उस वर्ल्ड कप में सबसे बड़ा विवाद था Sachin Tendulkar को लेकर, क्योंकि Greg Chappell ने ये अनाउंस कर दिया कि Sachin Tendulkar नंबर चार बैटिंग करेंगे, जबकि Sachin Tendulkar तो वनडे cricket में ओपन करते थे और सचिन खुश नहीं थे।
फील्डिंग को
और कोच और कप्तान की एक तरफ थे और सचिन और बाकी सब अलग। सचिन अलग थलग पड़ गए थे। उन्होंने बहुत कहा कि मुझे ओपन करने दीजिए, ओपन करने दीजिए, लेकिन उनको ओपन नहीं करने दिया। तो Greg Chappell ने यह कहा कि नहीं, आपको बैटिंग करनी है, आपको नंबर चार पर ही बैटिंग करनी है। रॉबिन उथप्पा और सौरव गांगुली ने ओपन किया। चलो एक सौ अस्सी नब्बे रन पे इंडिया ने, हमें लगा यार कोई बात नहीं, इंडिया के पास बॉलिंग है, बांग्लादेश क्या चीज़ है। तमीम इकबाल ने जहीर खान को निकल के एक सामने छक्का मारा, बॉल लग के वापस आई। ये साफ हो गया था कि बॉस ये मैच हाथ से निकल गया।
कुछ ना कुछ जी,
इंडिया बांग्लादेश से वो मैच हार गया, हार ही गया।
पहला ही मैच उस वर्ल्ड कप का।
उस वर्ल्ड कप का पहला मैच इंडिया हार गया। और यहां पर क्या हुआ उस वक्त,
यहाँ पर तो ये था कि चलो यार बांग्लादेश से हार गया, लेकिन क्योंकि हम लोग ये इसी उत्साह में थे कि यार ये इंडियन टीम ऐसा हो ही नहीं सकता कि अभी बाहर हो जाए, ये इंडियन टीम अभी फाइनल खेलेगी, सारा कुछ जितने भी मैचेस हैं सारे जीतेगी, आगे पहुंचेगी, फाइनल जीत के अभी कप लेकर आएगी।
दो मैच और हैं अभी।
मतलब उसके बाद तो हम लोगों का वो और दुगना हो गया कि कोई बात नहीं
दूसरा मैच था बर्म्यूडा के साथ, और उनके खिलाड़ी थे
जी, कोई एक सौ एक सौ दस किलो के जी जी, और स्लिप में वो फील्डिंग करते थे जी, बिल्कुल, बड़ा शानदार कैच।
लेफ्ट स्टॉक या ऐसा नाम था, वो एक सौ चालीस किलो उनका वेट था। और मैंने उनका इंटरव्यू किया था, याद है, उन्होंने स्लिप में कैच किया था बड़ा जबरदस्त।
और उसके बाद उनका सेलिब्रेशन जो था, ओ
Sehwag ने उस मैच में सौ बना दिए, इंडिया ने चार सौ रन बना दिए थे शायद उस मैच में।
बहुत सारे रिकॉर्ड्स बनाए, सबने रिकॉर्ड्स बनाए
हाँ, चार सौ के करीब इंडिया ने रन बना दिए, सबने रन बना दिए, Sehwag का भी सौ था, इंडिया मैच जीत गया। अब पोर्ट ऑफ स्पेन में ही ये, क्योंकि इंडिया के तीनों लीग मैच पोर्ट ऑफ स्पेन में ही थे। तीसरा मैच इंडिया का है श्रीलंका के साथ, मस्ट विन मैच। अच्छा, फंसा हुआ मैच है, मुरलीधरन थे उस टीम में, तो जयसूर्या भी थे उस टीम में, टीम तो उनकी अच्छी थी, in fact world cup final खेली वो।
बिल्कुल।
मैच से एक दिन पहले गगन, वो हिल्टन होटल के छोटा सा जिम था, तो उसमें मैं और निखिल हम दोनों हल्का फुल्का साइकिल चला रहे। तो क्या होता है, सनत जयसूर्या आते हैं।
हम्म
सनत जयसूर्या हमें कहते हैं कि व्हाट्स हैपनिंग बॉयज, हमने कहा ये वो मस्ट विन मैच कर लिए वो। तो जयसूर्या ने एक बात कही, कहते हैं why is master why is master not opening the innings.
वो चीज़ इतनी बड़ी हो चुकी थी।
Jayasuriya Sri Lanka का ड्रेसिंग रूम कह रहा था कि Sachin Tendulkar ओपन क्यों नहीं कर रहे, और उन्होंने कहा कि <laughs> you are making it easy for us.
हम्म
पांच मिनट बाद पता क्या हुआ, Sachin Tendulkar आ गए उसी जिम में। तब सचिन को बहुत चोट थी, कभी कुछ कभी कुछ, तो उन्होंने हल्का, कल चूंकि मैच है सुबह, हल्का फुल्का शाम को उन्होंने वर्कआउट किया। जैसे मैंने देखा उन्होंने अपनी नीज पे ज्यादा काम किया, उन्होंने अपनी शोल्डर्स पे काम किया, ज्यादा कार्डियो नहीं किया उन्होंने। और Sachin Tendulkar नॉर्मली एक अलग जोन में रहते हैं और बात भी नहीं करते हैं। सचिन ने खुद पूछा, मतलब हम we were shocked. पहले उन्होंने जयसूर्या से बात की
तो टेनिस एल्बो से उससे पहले वो उभरे ही थे।
और जयसूर्या से उनकी पाँच सात मिनट बात हुई और हम दोनों से उन्होंने पूछना शुरू किया। सचिन ने सचिन ने पूछा कि क्या चल रहा है इंडिया में, खबर क्या है। मैं I was shocked. इस दौरान लेकिन एक बहुत बड़ा वाकया हो चुका था, बॉब वुलमर की डेथ हो चुकी थी। बॉब वुलमर की डेथ भी आ, इंडिया का प्रैक्टिस, इंडिया का मैच था, बर्मुडा वाला मैच था ना शायद, जिसमें आ, या श्रीलंका वाले मैच में ही ग्राउंड में इंडिया की प्रैक्टिस चल रही थी और Greg Chappell ऐसे मीडिया के साथ बैठे हुए थे और प्रीव्यू वाले सवाल उनसे पूछे जा रहे थे और अचानक से खबर आई कि बॉब वुलमर को हार्ट अटैक हुआ है।
हम्म
और Greg Chappell ऑब्वियसली टेंस तो थे उस वक्त, और Greg Chappell ने कहा कि ये श्रीलंका वाला ही मैच था, प्रीव्यू था श्रीलंका वाला ही शायद। Greg Chappell ने कहा कि उनका ना फेस बिल्कुल लाल हो गया और उन्होंने कहा कि मुझे और डिटेल्स चाहिए।
हम्म
अच्छा, तब तक यह था कि बॉब वुलमर को हार्ट अटैक हुआ है लेकिन वो ठीक है, ठीक हो जाएंगे।
ठीक है, बच जाएगा। हम्म
गगन पंद्रह बीस मिनट, आधा घंटा हुआ बस, वहां से रैप अप हुआ, इधर उधर कैचे कूचे इन्होंने की और ये लोग टीम बस में चढ़ रहे थे, इंडियन टीम चढ़ गई थी और Greg Chappell लास्ट में जा रहे थे और एक, एक बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं देबाशीष दत्ता कैलकाटा के, उन्होंने आके फटाफट हमें बताया और हम भागे भागे गए और Greg Chappell ऐसे बस में चढ़ने वाले थे, उन्होंने नीचे उतारा, Greg Greg come down, Bob Woolmer is no more.
तब तक ये खबर। जी।
Greg Chappell was stunned. मतलब Greg Chappell के चेहरे पर भी कहते हैं ना हवाइयां, ये मतलब आधे घंटे में सब कुछ हो गया। बॉब वुलमर पाकिस्तान के कोच, और उस वक्त रहस्यमयी तरीके से, क्योंकि वो टीम थी जमैका में उनकी, किंगस्टन में, हम लोग तो थे ट्रिनिडाड में, वहां पे पेगासस होटल में पाकिस्तान की टीम रुकी हुई थी।
हम्म
और पहली जो इनिशियल तो ये आया शौक कि बॉब वुलमर की डेथ हो गई है, पहले आया हार्ट अटैक, लेकिन वहां से हम सब भागे रिएक्शंस के लिए इधर उधर और टीम तो स्टंट थी। फिर यह खबर आई कि उनकी हत्या की गई है, फिर यह आया कि सी सी टी वी है, स्कॉटलैंड यार्ड आ गया उसके अंदर, फिर ये आ गया, फिर वो, और पाकिस्तान के खिलाड़ियों पर शक किया गया।
मर्डर हुआ उनका, बिल्कुल। सी सी टी वी फुटेज है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल। जी।
तब तो ये हो गया था कि मैच फिक्सिंग से जुड़ा ये मामला है और शायद उनके पास कोई राज थे और उनका मर्डर किया गया है टीम होटल के अंदर।
क्योंकि जो सी सी टी वी फुटेज और जो रिएक्शंस आप लोगों ने वहां से भेजे थे उसमें दिखाई दे रहा था कि कुछ लोग लिफ्ट तक बॉब बॉब वुलमर के साथ हैं, और बाद में ये बात आने लगी कि खिलाड़ियों ने कुछ लोगों को हत्या की सुपारी दी है। तो ये मामला मैच फिक्सिंग से जोड़ के तब काफ़ी देखा गया था।
तो आ,
तो अचानक सारा ध्यान चला गया था बॉब वुलमर की के मर्डर पर।
हाँ, तो बॉब वुलमर का तो ए, एक जमैका में चल रहा था और हम लोग थे पोर्ट स्पेन में।
हम्म
तो Sachin Tendulkar ने पूछा कि क्या चल रहा है, हमने बताया बॉब वुलमर का, उन्होंने कहा यार मतलब, और फिर सचिन ने कहा कि खुद ही से I am telling them let me open. Team meeting हुई थी, उन्होंने कहा कि मैं टीम मीटिंग में बोल के आया हूं कि मुझे ओपन करने दो, मैं कल मैच जिता दूंगा। लेकिन Greg Chappell एडमेंट थे। Greg Chappell ने कहा no, you will bat at number four, हम तो सौरव गांगुली और रॉबिन उथप्पा के साथ ही ओपन करेंगे। और Tendulkar के ना चेहरे पर मायूसी, और उनसे रन नहीं बने थे, शायद बरमूडा के खिलाफ उन्होंने रन बनाए थे, और बहुत मतलब तनाव था, क्योंकि सचिन को भी लगता था ये मेरा लास्ट वर्ल्ड कप है, सचिन को भी लग रहा था ये मेरा लास्ट वर्ल्ड कप है गगन।
अड़ गए थे। बिल्कुल।
और मैं और निखिल जब वो चले गए, हमें लगा यार ये सचिन खुद ही इतनी बात कर गए।
हम्म
सुबह हम भी टेंस थे भाई,
जबकि नॉर्मली आपने सचिन को उससे पहले देखा होगा वो बोलते नहीं है इस तरह की चीज़ें, कभी वो मतलब पब्लिकली डिस्कस भी नहीं करते हैं।
नहीं बोलते ना ना। और बहुत कुछ हुआ, बहुत टीम, देखिए आपकी टीम तो बढ़ गई थी।
हम्म
वो पहली हार जो थी ना बांग्लादेश के खिलाफ, वो उसने टीम में जो अंडरलाइन वो सामने आ गई, वो सब सामने आ गया।
जो दरार पहले से छिपी हुई थी वो सामने आ गई।
और बताते हैं कि सीनियर खिलाड़ी कुछ बोल रहे हैं, कप्तान और कोच कुछ बोल रहे हैं, कुछ खिलाड़ी कुछ बोल रहे हैं, कुछ खिलाड़ी जो पता ही नहीं है कि क्या हो रहा है।
और देखिए ना, दूसरे जो टीमें हैं जिनसे आपका मैच होना है उनके ड्रेसिंग रूम तक ये बात थी, उनमें चर्चा हो रही थी कि सचिन से ओपन नहीं कराया जा रहा, जैसा आपने बताया।
बिल्कुल। और, और कहा ना उन्होंने सनत जयसूर्या ने कि आप तो हमारे लिए आसान कर रहे हो।
बिल्कुल
खैर सुबह उठे, सुबह टेंशन, क्योंकि सुबह नौ बजे ही मैच स्टार्ट होता था लोकल टाइम। वेस्ट इंडीज में सिर्फ फाइनल फाइनल भी, हालांकि बारबाडोस में थी फ्लड लाइट्स, बट फाइनल भी वो सारा डेज मैचेस थे, क्योंकि वो थोड़ा ये भी होता ना कि टेलीविजन के लिहाज से अगर वो डे नाइट होते तो रात को बारह एक बजे शुरू होता इंडिया टाइम। शुरू हुआ जी, इंडिया की आई पहले बॉलिंग, इंडिया ने बॉलिंग ठीक ठाक कर दी, ठीक ठाक कर दी, मतलब दो सौ चालीस के करीब रन थे श्रीलंका के, दो सौ चौवन श्रीलंका के। हमें लगा सिक्सटी फोर्टी था इस इस वक्त इंडिया की फेवर में। अब अगर कोई फ्लेक्सिबिलिटी होती टीम में, आपने दो सौ चौवन पर आउट किया, Greg Chappell Rahul Dravid को चाहिए था, सचिन को कहते कि आप ओपन करो, बड़ा प्लेयर है यार।
बिल्कुल।
अच्छा Sehwag भी नंबर तीन खेल रहे थे, नंबर तीन थे ना, Sehwag तीन सचिन चार, <laughs> रॉबिन उथप्पा ओपन कर रहे थे।
बताइए।
और रॉबिन उथप्पा की एक वीकनेस थी, आप देखें वो ना पैर आगे फेंक देते हैं, वो छोटी गेंद को भी पैर फेंक देते हैं, और बॉलर्स ने फंसा लिया। चमिंडा वास ने शायद उनको आउट किया था अगर मेरी याददाश्त सही।
क्या कॉट एंड बोल्ड
और हाँ उन्होंने आगे कमिट कर गया ना, छोटी गेंद कर दी उन्होंने, ऐसे आउट हो गए। Sehwag ने भी रन नहीं बनाए, Sehwag के अड़तालीस थे और सौरव गांगुली के थे मेरे ख्याल सात रन।
फोर्टी एट।
सौरव गांगुली और रॉबिन उथप्पा आउट हो गए। और चार नंबर Sachin Tendulkar को बोल्ड किया था उन्होंने, फास्ट बॉलर कौन थे वो? हाँ, दिलहारा फर्नांडो।
जीरो।
वो सचिन ऐसे गए और इनसाइड है डंडे पे। फिर युवराज सिंह ने रन बनाए थे, if I am not mistaken.
नहीं, द्रविड़ ने साठ बनाए थे, युवराज ने छह।
हाँ, तो युवराज भी आउट हो गए, द्रविड़ और Sehwag खड़े रहे होंगे। कितने रन बनाए थे इंडिया ने?
सर India one eighty five all out.
One eighty five all out.
बताइए।
बाद में तो फिर मुरली ये उन्होंने आके छोड़ी छोड़ा ही नहीं ना। तो वो ड्रेसिंग रूम में आपने तस्वीरें देखी हैं, प्लेयर रो रहे हैं, Sachin Tendulkar रो रहे हैं, Rahul Dravid रो रहे हैं, सब रो रहे हैं और सबके मायूस चेहरे, लड़ाइयां चल रही हैं अंदर।
हम्म तो इंडिया खुद से हार रही है।
फिर हुई जी प्रेस कॉन्फ्रेंस, हमारे कोच साहब Greg Chappell साहब आए।
हम्म
Greg Chappell इस बात को समझ गए थे कि अब या मैं नहीं रहूंगा या मैं फिर ये जो छह खिलाड़ी इनको बाहर निकलवा दूंगा, Sachin Tendulkar को उस टीम में से, सौरव गांगुली को, Sehwag को, हरभजन सिंह को, युवराज सिंह को और जहीर खान को।
सौरभ, Sehwag,
और Greg Chappell बहुत टेंस थे। अच्छा, कुदरती क्या था, जो टीम का फ्लोर था वो फर्स्ट नीचे ग्राउंड फ्लोर पे था, वो हिल्टन होटल में टीम सारी ग्राउंड फ्लोर पे थी और फर्स्ट फ्लोर पे मेरा रूम था और मेरे साथ वाला रूम था, मतलब वो स्वीट था कॉर्नर वाला Greg Chappell का।
अच्छा,
हाँ, उनकी जो वाइफ थी जूडी, बहुत टेंस थी। जैसे बॉब वुल्मर की खबर आई, वो मैं उनको शाम को देखा और आ, हमारे फ्लोर पर पुलिस और उनके रूम के आगे भी एक पुलिस का बंदा खड़ा था, मतलब क्योंकि वहां पे मर्डर हो गया था ना बॉब वुल्मर का, तो ये सब खबरें आ गई थी। उसके बाद जी टीम की हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस, हमारे कोच साहब आए और आपको याद होगा वो सचिन की जो मूवी है उसमें है वो वो एक ही बात कहते रहे कि हम अच्छा नहीं खेले। लोग पूछे भाई कोई रीजन बताओ, हम अच्छा नहीं खेले। अरे भाई अच्छा क्यों नहीं खेले? तो उन्होंने कहा फिर अच्छा नहीं खेले। उसमें बड़ी गर्मा गर्मी हुई क्योंकि हम लोग मीडिया फैंस की तरह पैशनेट तो होते ही हैं, टीम की अपनी हार तो नहीं पचा पाते। वो स्टॉमी सी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म हुई, हम लोग भी पहुंच गए शाम को होटल, टीम भी पहुंच गई और डिप्रेस, इतना डिप्रेसिंग माहौल था दो तीन दिन पहले। इंडिया वर्ल्ड कप से बाहर हो गया, बॉब वुल्मर की डेथ हो गई और डिप्रेशन। तो मुझे याद है मैं और मेरे कैमरा पर्सन हम रात को नौ बजे, नौ साढ़े नौ खाना खाने नीचे जा रहे थे और सामने से हमारे टीम के वो थे वीडियो एनालिस्ट थे राम राम की, वो और रॉबिन उथप्पा आ रहे थे। Robin Uthappa was a young player, तो सामने से आ रहे थे तो बात हुई लॉबी में, तो राम की ने कहा कि बड़ा you know बड़ा डिप्रेसिंग है। मैंने कहा बड़ा, रॉबिन उथप्पा खुद ही से कह रहे हैं हम डिस्को नहीं गए थे।
खुद से सफाई देने की कोशिश करते हैं।
तो मैंने रॉबिन उथप्पा को कहा, मैं कहा यार थोड़ी होश वाली बात करो, ये तुम्हारी जो एरोगेंस दिखा रहे हो ना मुझे इस वक्त, ये एरोगेंस तुम्हारे ड्रेसिंग रूम की ही भारत की हार का सबब बनी है।
हम्म उसी का नतीजा ये है।
खैर उसके बाद क्या हुआ, इंडियन टीम तो हार गई। अब मुझे वेस्ट इंडीज में ही रहना है एक महीना और, क्योंकि हमने पेमेंट सारी कर दी हुई है।
प्लस बॉब वुल्मर और तमाम चीजें था,
और बॉब वुल्मर की वो डेथ, क्योंकि वो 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 स्पाइरल कर रहा था।
डेवलपिंग इंसिडेंट था।
पहले दो तीन दिन था मर्डर, Match fixing, C C T V footage भी तो गायब हो गई थी।
जी जी।
फिर उसके बाद जो भी हुआ, स्कॉटलैंड यार्ड ने कह दिया it's a murder, उन्होंने कह दिया ये ये बुकीज और ये प्लेयर भी हो सकते हैं इन्वॉल्व हो। पाकिस्तान भी बाहर हो गया।
हर दिन हर दिन कुछ नया मोड़ उसमें आ रहा था।
इंजमाम कप्तान थे और वो आयरलैंड से हार गए थे दरअसल, वो भी बाहर हो गए, पाकिस्तान भी बाहर हो गया। इंडिया पाकिस्तान वर्ल्ड कप से बाहर, मतलब बाहर मतलब बाहर, उसके बिना देखिए वर्ल्ड कप क्या हुआ होगा। खैर वर्ल्ड कप चलता रहा वहां पे, bob वुल्मर की डेथ, फिर आहिस्ता आहिस्ता उस पर पर्दा पड़ना शुरू हुआ। मार्क शील्ड्स करके थे स्कॉटलैंड यार्ड के ऑफिसर, जो पहले कुछ बोलते रहे और बाद में उन्होंने कुछ और बोलना शुरू कर दिया।
हम्म।
इंडिया में क्या हुआ लेकिन ये बताइए, क्योंकि धोनी की मूवी में है, सचिन की मूवी में है कि जब टीम वहां से आई, अच्छा कुछ खिलाड़ी तो लंदन रुक गए थे मुझे याद है।
इंडिया में सबसे पहले। जी जी बिल्कुल।
उसके पहले क्या हुआ गगन, अभी तीन चार दिन उनको टीम को वहीं रुकना भी था, आपको पता है, हारने के अगले दिन नहीं आई, तीन चार दिन वहीं थे।
हम्म।
और मैं, हम सब डिप्रेशन में। तो सौरव गांगुली ने एक दिन कहा फोन करके कि आ जाओ चाय पिलाता हूं। उनका रूम था नीचे, तो सारे प्लेयर ऐसे घूमते फिरते रहते थे, कुछ समझ नहीं आया सौरव के रूम में। वो अच्छा अपनी चाय साथ लेके जाते हैं, और वो कौन से बिस्किट्स हैं वो मैरी मैरी के बिस्किट। तो उन्होंने मुझे कहा यार चाय बनाओ, मैंने चाय बनाई, चाय पी रहे थे हम दोनों। इतने में बांग्लादेश के खिलाड़ी थे, मैं उनका नाम बोल रहा हूँ, वो विकेट कीपर थे शायद, वो वो आ गए। उन्होंने कहा दादा देखा हमने मार दिया आपको। तो सौरव कहता है अरे यार चुप रह तू, तुम्हारा एक दिन अच्छा आया और साले उसी दिन हमारा इतना खराब दिन आ गया। तो फिर ये बातें होनी शुरू हुई और मुझे याद है एक बहुत सीनियर खिलाड़ी के रूम में, मैं नाम नहीं लूंगा, एक मीटिंग हुई, जो एक ग्रुप था जो एंटी Greg Chappell गिना जाता था, जिसमें Rahul Dravid ऑब्वियसली नहीं थे। एक छह आठ खिलाड़ियों का ग्रुप एक बहुत सीनियर खिलाड़ी के कमरे में एक मीटिंग हुई आपस में, जैसे होता ना, और उस सीनियर खिलाड़ी को कहा गया कि आप ही अब बचाइए, आप ये कह दीजिए कि मैं कप्तानी करूंगा और आप ही अब संभालिए। उस टीम में अनिल कुंबले भी थे बाय the way, जिनको खिलाया ही नहीं, उनको खिलाया नहीं।
जी।
अनिल कुंबले का भी सपना वर्ल्ड कप का खत्म हो गया। तो ये तमाम तरह की कहानी आनी शुरू हो गई कि टीम ने बगावत कर दी है कोच के खिलाफ, Rahul Dravid के खिलाफ एज कप्तान। वहां से टीम जब उड़ के आई इंडिया में, और धोनी की मूवी में जो है कि हमें पुलिस ने ऐसे लेके आए एयरपोर्ट से जैसे हम कॉन्विक्ट्स हों, सचिन ने भी ये चीजें बोली हैं, खिलाड़ियों के घरों पर अटैक हुआ, पार्लियामेंट में बड़ा हंगामा हुआ था।
नहीं नहीं, वही माहौल हंगामा हुआ। और अगले जो पाँच महीने के जो आपने बताया ना, बहुत डिप्रेसिंग और बहुत उस तरह के माहौल की उस तरह के माहौल की शुरुआत हुई।
नहीं, मीटिंगें भी तो हुई बी सी सी आई की Greg Chappell के साथ।
जी जी जी, ये कहा गया कि नहीं नहीं हम इसकी समीक्षा करेंगे, तमाम चीज़ें जो कही जाती हैं। अगले पाँच छः महीने जो जिस तरह से डिप्रेशन में बीतने वाले थे, उसका अंदाज़ा लगना शुरू हो गया था। हर फैन गुस्से में था, उनका ये कहना था ये टीम हार कैसे सकती है, क्योंकि उसको एक्सेप्ट करना बड़ा मुश्किल था।
हम्म
जैसा आपने बताया कि दो हज़ार तीन हम लोग फाइनल में पहुंचे, दो हज़ार सात में ये सपना था कि हम फाइनल जीत कर आ रहे हैं, और अचानक बांग्लादेश से हार के आप बाहर हो गए।
हम्म हम्म
तो हर खिलाड़ी के घर के बाहर सुरक्षा की बात कही गई, लेकिन वो सुरक्षा नाकाफ़ी साबित हुई। खिलाड़ियों के पोस्टर जलाए जा रहे हैं, खिलाड़ियों को गाली दी जा रही है, खिलाड़ियों के ऊपर कोई पत्थर बरसाने की कोशिश कर रहा है, खिलाड़ियों के पड़ोसियों को कोई गाली गलौज कर रहा है। तो उस समय ये हो गया कि तमाम खिलाड़ी जो हो सकता था वो कहीं दूसरे शहर में चले जाएं, कहीं वो लंदन चले जाएं, लेकिन जो खिलाड़ी आए जी
टाइम्स ऑफ इंडिया अखबार ने एक स्टोरी की थी जिसका हेडलाइन था एंडुलकर, Tendulkar को उन्होंने बनाया था E N D U L K A R, Endulkar मतलब Sachin Tendulkar खत्म। फिर Sachin Tendulkar ने एक स्टेटमेंट दी थी और उस स्टेटमेंट में उन्होंने बोला था कि मैंने और टीम ने पूरी कोशिश की, लेकिन कुछ ऐसे तत्व हैं जो इस इंडियन टीम को खड़ा नहीं होने दिया।
जीतने नहीं।
उन्होंने सीधा सीधा Greg Chappell पर निशाना लगाया था। और उस वक्त Sachin Tendulkar का ओपनली Greg Chappell के अगेंस्ट आकर बोलना पहली बार जिंदगी में और शायद आखिरी बार उन्होंने इतना बड़ा बयान दिया।
लेकिन सिर्फ वर्ल्ड कप की हार नहीं थी विक्रांत, आपको उस समय ये लगा होगा कि भारतीय cricket शायद अब दशा और दिशा बिल्कुल अजीब सी हो गई, खत्म होने वाला है।
खत्म हो रहा है, हाँ, क्योंकि हमें लगा ये सब खिलाड़ी खत्म हो जाएंगे। हाँ,
बिल्कुल बिल्कुल, ये जो गोल्डन जनरेशन की हम बात करते थे कि इन्होंने भारतीय cricket को यहाँ से यहाँ पहुँचा दिया, लगा कि cricket बिल्कुल खत्म होने वाली है। और अगले ये एक बार हुआ था कि चलो मैच फिक्सिंग की बात आई, वो चीज़ से चीज़ें उभर गई। टीम ने दो हज़ार तीन में अच्छा परफॉर्मेंस किया, टीम अच्छी बननी शुरू हो गई थी सौरव गांगुली के कैप्टनसी में, फिर Rahul Dravid आए, लेकिन उस घटना के बाद लगा कि भारतीय cricket शायद अब कई साल के लिए नीचे चली जाएगी। तो कुछ समझ नहीं आ रहा था, सबकी आंखों के आगे अंधेरा था। और Sachin Tendulkar ने जैसे कहा भी कि मेरे करियर की सबसे खराब घटना, सबसे डिप्रेसिंग मोमेंट, और यहाँ से मैंने सोच लिया था कि अब मैं cricket को अलविदा कह दूंगा।
बहुत बड़ा वो था। और बी सी सी आई की मीटिंग्स हुई, ऑब्वियसली Greg Chappell पर प्रेशर बनाया गया। और मैं तो वेस्ट इंडीज में बैठ के इंडियन न्यूज़ चैनल्स वो वेबसाइट पे दिखते थे, विजुअल्स देखता था। गगन तो यहाँ पर आज तक में थे और कपिल देव आ, उन्होंने बड़े शोज भी किए थे आज तक पे, जिसमें उन्होंने Greg Chappell को अटैक किया
हमने दस से पंद्रह गेस्ट रखे थे उस वर्ल्ड कप के लिए, जिसमें सानिया मिर्ज़ा तक शामिल थी।
वर्ल्ड कप।
हमने हर फील्ड से अलग अलग सेलिब्रिटीज़ को जोड़ा कि आज तक, क्योंकि ये बहुत बड़ा इसको cricket को कर दिया है, तो ये वर्ल्ड कप हम जीत कर आ रहे हैं।
बिल्कुल,
और एक ही दिन में, उस एक रात में पंद्रह अगर गेस्ट रहे होंगे तो उसमें से दस गेस्ट का कॉन्ट्रैक्ट हमें कैंसिल करना पड़ा। चीज़ें इतनी बदल गई थी पूरे देश में। तो लेकिन कपिल पाजी के साथ हमने कुछ शोज़ किए और कुछ दिन बाद तो ये हुआ कि हमारा शो छोड़ो यार, cricket पे शो क्या करेंगे, अब तो टीम ही हार गई है।
Greg Chappell को इस्तीफा देना पड़ा और उसकी रैमिफिकेशंस ये हुई कि रवि शास्त्री उसके बाद बांग्लादेश का एक दो टेस्ट मैच का दौरा था। अच्छा, कई ऐसे खिलाड़ी थे जो डर गए थे, उनमें से एक सौरव गांगुली भी थे, आ, कई ऐसे खिलाड़ी थे जिनको लगा खत्म। खैर उनको टीम में रखा गया, रवि शास्त्री को केयर टेकर कोच बनाकर बांग्लादेश भेजा गया। भारत वहां पे ऑब्वियसली जीत के आ गया। उसके बाद क्या हुआ, वक्त कहते हैं ना कि सब कुछ हील कर देता है, तो वक्त के साथ साथ आहिस्ता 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 आप ट्रैक पर आने शुरू हुए। बी सी सी आई ने लेकिन उसको हैंडल अच्छे तरीके से किया, क्योंकि उन्होंने प्लेयर्स पर प्रेशर नहीं बनाया। चंदू बोर्डे साहब जो उस वक्त शायद सत्तर साल के थे, उनकी याददाश्त भी इतनी नहीं थी, उनको एक केयर टेकिंग कोच बनाकर इंग्लैंड दौरे पर दो हज़ार सात में भेजा गया था और उन्होंने साबित कर दिया कि कोच नहीं, आपको एक अच्छा मैन मैनेजर चाहिए।
जी भेज दिया गया अगस्त।
Rahul Dravid की कप्तानी में वो कहते हैं ना, जैसे गगन ने कहा दो हज़ार में जब मैच फिक्सिंग आई उसके बाद क्या हुआ, आपकी टीम तो डूबने वाली है, cricket बंद होने वाली है। फिर चैंपियंस ट्रॉफी हुई नायरोबी में जिसमें भारत फाइनल तक गया, जहीर खान, युवराज सिंह, लोग मैच फिक्सिंग को भूल गए। सिमिलरली इंग्लैंड का दौरा आया। इंग्लैंड में आपको याद होगा पहला टेस्ट मैच था लॉर्ड्स में, जो भारत हार रहा था, हार रहा था, हार रहा है, और धोनी और श्रीसंत की आखिरी विकेट की पार्टनरशिप आखिरी दिन, और धोनी खेलते रहे खेलते रहे, श्रीसंत ने कुछ गेंदें खेली और बैड लाइट हो गई।
जी।
वक्त था शायद एक घंटा, bad light bad light bad light, और भारत ने एक मतलब विकेट गिर जाती, हार जाते, वो मैच बचा लिया। वो मैच बचाया, इंडिया अगला टेस्ट मैच नॉटिंघम में जीत गया, ओवल टेस्ट मैच ड्रॉ हो गया, और इंडिया उन्नीस सौ छियासी के बाद इक्कीस साल बाद इंग्लैंड में एक सीरीज जीता।
इतिहास रच दिया, बिल्कुल।
सब भूल गए लोग वर्ल्ड कप में क्या हुआ था। लेकिन देखिए, चूंकि मैं वहां था और गगन यहां थे जब आज तक भी प्रोग्राम चल रहे थे, मुझे तो अभी भी कभी कभी जब वो वर्ल्ड कप याद आता है तो मुझे लगता है कि यार दो हज़ार सात वर्ल्ड कप की टीम बुरी नहीं थी, वो टीम जीत सकती थी, लेकिन वो सौरव गांगुली की फ्लाइट से उतरते हुए बात मुझे बाद में याद आई, लेने के देने पड़ सकते हैं।
देखिए ना, वो जो कहा उन्होंने,
उन्होंने कहा कि या तो ये टीम चैंपियन है या फिर लेने के देने पड़ जाएंगे।
बिल्कुल।
मुझे तब समझ नहीं आया था वो।
देखिए ना, उन खिलाड़ियों का कॉन्फिडेंस कैसे शेक हुआ जो पिछले दस दस पंद्रह साल से खेल रहे थे कि उन्होंने वर्ल्ड टी ट्वेंटी में जाने से इनकार कर दिया।
हाँ, और इंडिया वर्ल्ड टी ट्वेंटी जीत गया, धोनी की कप्तानी आ गई और गुड्डी जो है वो कहते हैं ना काइट उड़ गई।
जी, ये भारतीय cricket कैसे बदल गई उस
लेकिन देखिए वही बात है गगन, एक अच्छा कोच या एक अच्छा लीडर जो संभालता है, मैनेजर, उसका काम होता है अपने सीनियर खिलाड़ियों को, सीनियर काम करने वालों को इज्जत देना। दो हज़ार तीन वर्ल्ड कप में भी यही कहानी थी, आपको याद नहीं होगा। Sachin Tendulkar दो हज़ार दो में वनडे cricket में नंबर चार पर खेलते थे, नंबर चार पर खेले वो दो हज़ार दो सारा, और दो हज़ार तीन वर्ल्ड कप से ठीक पहले जॉन राइट जो कि कोच थे, उन्होंने सचिन को कहा आप मायूस क्यों हो? सचिन ने कहा कि मुझे ओपन करने दो, मैं वर्ल्ड कप में ओपन करना चाहता हूं। जॉन राइट ने कहा आप ओपन कीजिए। सचिन ने छह सौ से ज्यादा रन बना दिए उस वर्ल्ड कप में, इंडिया फाइनल तक खेला, और क्या उन्होंने बैटिंग की थी। दो हज़ार सात में जब Sachin Tendulkar ने कहा मुझे ओपन करने दो, Greg Chappell ने कहा नथिंग डूइंग।
अपनी जिद के आगे।
अच्छा, Greg Chappell का एक फेमस डायलॉग होता था, नथिंग मोर नथिंग लेस। वो कई बार ऐसे बोलते थे, वो माइक भी गिर जाते थे। लेकिन वो नथिंग मोर नथिंग लेस में भारतीय cricket की बड़ी फजीहत हुई, भारतीय cricket का बड़ा नुकसान हुआ। और इस सब में एक बड़े लेजेंड जिस पर आपको तरस आना चाहिए, उस वक्त भी आया था, बाद में भी, वो थे Rahul Dravid. क्योंकि Rahul Dravid के इतने बड़े करियर और इतनी बड़ी कंट्रीब्यूशन पर यही एक दाग था कि उनकी कप्तानी में यह सब हुआ था। क्यों? क्योंकि Rahul Dravid ने Greg Chappell को रोका नहीं। क्यों? क्योंकि Rahul Dravid चाहते तो अपने सीनियर खिलाड़ियों के साथ रहते, लेकिन उन्होंने साथ दिया था कोच का। शायद Rahul Dravid खुद वर्ल्ड कप नहीं जीते, Ganguly नहीं जीते, कई और प्लेयर हैं जो नहीं जीते।
वो दो हज़ार सात अनिल कुंबले नहीं जीते, दो हज़ार सात की वो कहानी ये दर्दनाक है और ये तो बहुत बड़ा स्कैंडल था उस वक्त। तो ऐसा लग रहा फिल्म की शूटिंग हो रही है, बॉब वुल्मर की मौत, इंडिया बाहर, प्लेयरों में गुटबाजी, लड़ाई, इतना गंदा मैंने दौरा नहीं किया।
नहीं नहीं सही बात है जो आपने बात कही कि टीम का कोच और टीम का मैनेजर वो कितना सीरियस है, कितना मैच्योर्ड है, ये पता चलता है कि दो हज़ार सात का आप देख लीजिए, दो हज़ार आठ जब आप ऑस्ट्रेलिया गए थे और मंकी गेट हुआ था, उस समय चीज़ें मैच्योर्ड लोग थे, चीज़ें संभाल ली गई।
बिल्कुल मंकी
दो हज़ार ग्यारह का वर्ल्ड कप, उसमें भी बड़े बड़े सितारे थे, लेकिन जो टीम के कोच थे उस समय मैच्योरिटी से उन्होंने उनको संभाला, खिलाड़ियों को, और team world cup champion बनी।
हाँ तैयारी थी बिल्कुल। Gary Kirsten, नहीं नहीं ये तो है। और गैरी कर्स्टन को ही देख लीजिए, चलिए दो हज़ार ग्यारह में वो उन्होंने सीनियर खिलाड़ियों को खुश रखा। सचिन को कहा what do you want, फलाने को कहा what do you want, ढिमकाने को कहा what do you want, और वो वो करते रहे।
फ्री हैंड दिया, बिल्कुल।
कोच नहीं खेलता है। Greg Chappell महान खिलाड़ी थे और विजनरी थे, चूंकि वो महान खिलाड़ी थे उनको लगता था मैं ही खेल रहा हूं। उनकी सोच बुरी नहीं थी, मैं आपको अभी भी बताऊं, बट उनका करने का तरीका बहुत बुरा था। उनका करने का तरीका बहुत बुरा था। पानी लेकर आ रहे हो? हाँ ले आओ, इतना टेंस हम माहौल याद कर रहे हैं। खैर ये कहानी लेकिन यार गगन ना होती ना,
मैं तो देखना छोड़ दिया था cricket.
आपने देखना छोड़ दिया था धीरज ने,
कितने साल के थे धीरज?
मैं सर उस टाइम फर्स्ट ईयर में जाने वाला था
हाँ, तो he was aware और cricket छोड़ दी।
और मुझे ये भी नहीं पता था कि Indian team T twenty World Cup जीत गई, क्योंकि मैंने इतना cricket छोड़ दिया, मेरे को मतलब ही नहीं था। तो फाइनल में लोग नाच रहे थे, जीत गई थी धोनी की टीम, तब मुझे पता T twenty world cup India जीत
बताओ
नहीं, जो गोल्डन हम जनरेशन कहते हैं इंडियन cricket की, वो ताउम्र मतलब ये उनको सालेगा, उनके दिल में जो ये जख्म है ना,
गई।
है अभी भी किसी से पूछिए, और Greg Chappell से पूछ लीजिए आप, Greg Chappell के दिल में भी जख्म है।
ये भर नहीं सकता। जी
आज वो पीछे मुड़ के जरूर रिग्रेट करते होंगे कि यार हो जाता है ना, कई बार हमारे घर में हो जाता है, हमारे दोस्तों के साथ हो जाता है, प्यार में हो जाता है, माँ बाप के साथ हो जाता है, हम अड़ जाते हैं।
एक्सेप्ट जी बिल्कुल बिल्कुल
वो वो अड़ने से फायदा नहीं होता, वो नुकसान हुआ। और उसका देखिए क्या हुआ, वर्ल्ड कप खत्म हुआ, इंग्लैंड दौरे पर टीम जीती, इंडियन टीम वापस आती है। दिल्ली में एक पार्टी हुई थी, उसमें I P L launch किया गया। ये चौदह पंद्रह सितंबर की बात है शायद। आ, उस वक्त वर्ल्ड टी ट्वेंटी वहां पे इंग्लैंड में चल रहा था और इसमें सचिन को, आ, स, आ, अपने Rahul Dravid को और सौरव गांगुली, इन तीनों को बुलाया गया था और ललित मोदी, इन्होंने पार्टी में लॉन्च किया।
जी।
शरद पवार बोर्ड प्रेसिडेंट थे और उस पार्टी के खत्म होते होते Rahul Dravid ने एक चिट्ठी शरद पवार की जेब में डाल दी थी, बोर्ड प्रेसिडेंट। शरद पवार ने सोचा कि चलो चिट्ठी डाल दी, उन्होंने देखा भी नहीं। उन्होंने जब घर जाकर शाम को वो चिट्ठी खोली, उसमें रेजिग्नेशन था Rahul Dravid का कप्तानी से। हालांकि इंग्लैंड जीत के आए थे।
लेकिन Rahul Dravid भी उस प्रेशर को नहीं संभाल पा रहे थे। उनको लग रहा था कि मैं ऐसा बना ही नहीं हूं।
उन्होंने कहा कि एज बैट्समैन अब मैं फोकस करना चाहता हूँ।
हाँ, क्योंकि वो भले ही वो वर्ल्ड कप से तीन महीने बाद की ये कहानी है, पर चार महीने की बात की है, वो Rahul Dravid ने कप्तानी छोड़ दी और टीम में जो मर्जी आप कह लीजिए वो लैक ऑफ ट्रस्ट आ गया था।
हाँ,
ये तो किस्मत अच्छी है कि इंग्लैंड दौरे पर टीम ने वापसी की, उसके बाद वर्ल्ड टी ट्वेंटी जीता, अनिल कुंबले कप्तान बने, उधर से धोनी लिमिटेड ओवर्स cricket में कप्तान बने, तो ट्रांजिशन बड़ी शानदार हो गई। खैर, ये आज की कहानी है। अगर आपको ये कहानी सुनकर आ, स्पोर्ट्स तक की ये चैट्स अच्छी लगी, इन the sense कि अगर आपको लगता है कि इस कहानी में हमने आपको कुछ आ, याद कराया, तो प्लीज़ यस लिखिए, क्योंकि अक्सर आप लोग कहते हैं सोशल मीडिया पर कि हमें और इस तरह के किस्से कहानियाँ करने चाहिए। तो कई बार क्या होता है ना, डिबेट ना हो तो हमने कहा आज कहानी की बात कर लेते हैं। अगर आपको लगता है कि इस तरह के और किस्से कहानियाँ आप सुनना चाहते हैं तो यस लिखिए, अगर आपको नहीं पसंद आया तो आप नो लिख सकते हैं।
क्योंकि विक्रांत ये ज़रूरी इसलिए भी कई बार हो जाता है क्योंकि हम लोग cricket फ़ैन हैं, आप भी हैं, और बहुत सारे बड़े खिलाड़ी सितारे जो हैं, स्टार्स हैं, उनकी जब किताब आती है तो उसमें वो चाहकर भी मेंशन नहीं कर पाते हैं कुछ चीज़ें, लेकिन चूंकि
लेकिन हमने सब सच बोला है।
वही मैंने कहा कि वो शायद अपने जख्मों को हरा नहीं करने देना चाहते हैं बार बार, और वो चाहते हैं कि जो चीज़ें हो गई उनको छोड़ दो, वो अंदर ही रहें तो अच्छी हैं।
हाँ,
लेकिन ये ऐसी चीज़ें हैं जिन्होंने भारतीय cricket की दशा और दिशा दोनों बदली हैं।
हालांकि अगर आप इसके बारे में सुनना चाहते हैं तो आप स्पोर्ट्स तक में ही Exclusive सलाम सचिन एपिसोड होगा जिसमें सचिन बात करते हैं कि वर्ल्ड कप दो हज़ार उसी मैदान में जाके कैसे जीता था।
जी,
तो उसमें ही आप सुनेंगे, वो बताते हैं कि मेरे भाई ने मुझे कहा था कि cricket मत छोड़। कहते मैंने दो हज़ार सात वर्ल्ड कप हारने के बाद cricket छोड़ने का सोच लिया, मेरे भाई ने कहा, हाँ भाई ने कहा नहीं नहीं अभी मत cricket छोड़, दो हज़ार ग्यारह में इंडिया में वर्ल्ड कप होना है, तो वो खेलने की सोच, मतलब एक डिसीजन है ना ओवरनाइट।
फैमिली से डिस्कस भी कर लिया था अभी चार साल बाद। जी, तो सचिन बिल्कुल।
सचिन अगर रात को ये सोच के सोते कि नहीं खेलूंगा तो अगले दिन बोल देते नहीं खेलूंगा।
लेकिन नॉर्मली हमारी लाइफ में क्या होता है कि हमारे घर में कोई बड़ा या दोस्ती, कोई दोस्ती में कोई बड़ा दोस्त हमें समझाता है नहीं यार कोई बात नहीं, तीन चार महीने में एक चीज़ है, तो हम सोचते हैं। चार साल का टारगेट था, मतलब चार साल बहुत बड़े होते हैं। चार साल Sachin Tendulkar की सत्रह अठारह साल वो इंटरनेशनल cricket खेल चुके थे, और उसके बाद उन्होंने सोचा होगा यार चार साल बाद वर्ल्ड कप अब जीते नहीं जीते, मैं चार साल और मेहनत करूं, उन्होंने सोच लिया।
हाँ, बट देखिए सचिन की जिंदगी में ये वर्ल्ड कप कितना बड़ा था, नगीना था, नगीना सब कुछ था, वर्ल्ड कप नहीं था।
लेकिन बिल्कुल शायद उनकी किस्मत में लिखा था कि उन्होंने जो मेहनत की, जो उनका डिसिप्लिन रहा, उनको एक वर्ल्ड कप तो देना बनता है।
और मुझे याद है कपिल देव थे आज तक पर, उन्होंने कहा था आ, कि यार मैं अकेला उस चोटी पर खड़ा हूं और मैं चाहता हूं कि कोई तो आए, कोई तो वर्ल्ड कप लेकर आए।
और जिन जिन खिलाड़ियों से आपकी जिन जिन खिलाड़ियों से उस वर्ल्ड कप से पहले आपकी बात हुई, सबने कहा कि हम सचिन के लिए वर्ल्ड कप जीतना चाहते हैं।
हाँ सही बात है। चलिए, क्या धीरज रिस्पॉन्स क्या है, लोग सुनना चाहते हैं?
यस सर, हाँ बिल्कुल।
हैं?
कई लोग ये कह रहे हैं उस टाइम मैं पैदा भी नहीं हुआ था और मैंने दो हज़ार
तो ये
ऑल्सो सर,
ग्यारह के बाद।
किस्से तो जारी रहेंगे फिर।
लाइव के बाद लोग कमेंट करके हमको सजेस्ट भी कर सकते हैं कि अगला एपिसोड
हाँ।
हाँ,
एग्जैक्टली, आप ये भी हाँ सजेस्ट कीजिए, आप सब्सक्राइब कीजिए और सजेस्ट कीजिए कि इस तरह की और कौन सी
क्या है।
दो हज़ार तीन का वर्ल्ड कप आप सुनना चाहते हो, आप पाकिस्तान टूर सुनना चाहते हो, दो हज़ार सात,
कहानी आप क्या क्या सुनना चाहते हैं। हाँ, उन्नीस सौ सतानवे से मैं एक्टिवली टीम के साथ ट्रैवल करता रहा हूँ, तो इस दौरान अगर आपको उस दिन जैसे हमने मैच फिक्सिंग का किया था, तो अगर आप हाँ आपको कोई हाँ Sachin Tendulkar की मसलन टेनिस एल्बो की पूरी कहानी, वो आप सुनकर हैरान रह जाएंगे।
या कोई एक पर्टिकुलर टूर आपको लगता हो कि उसमें कुछ ऐसा। जी,
वो टेनिस एल्बो की वो कहानी, मतलब मुझे पहली बार किसी ने बताया कि सचिन कल नहीं खेलेंगे और मैं मतलब मुझे चोट नहीं समझ, वो अगर उस तरह की छोटी छोटी कहानी भी आप सुनना चाहते हैं।
सचिन उस टेनिस एल्बो की वजह से, मतलब सचिन उस टेनिस एल्बो की वजह से महीनों तक बाहर रहे थे भारतीय cricket से।
भाई एक दो साल उनको लगा,
और अचानक हमें रात को बुला लिया गया ग्यारह बजे ऑफिस में कि सचिन की टेनिस एल्बो पर स्पेशल शो करना है।
हाँ,
तो स्पोर्ट्स डेस्क में जो और बड़े लोग थे उनको कहा गया कि तुम्हें यहाँ भागो, यहाँ भागो, यहाँ भागो, और सारी रात भगा के सुबह स्पेशल शो तैयार किया गया। तो इस तरह के तमाम किस्से हैं।
तो खैर वो वो होता है, कई ऐसी कहानी है, तो आप प्लीज सजेस्ट भी कीजिए, ट्विटर के जरिए भी कर सकते हैं, स्पोर्ट्स अंडरस्कोर तक पे हैशटैग cricket कहानी अगर आप हमें सजेस्ट कीजिए तो कोशिश करेंगे, क्योंकि एक्सपर्ट्स भी इतने अच्छे अच्छे हैं हमारे पास, कभी कभी उनके साथ भी शेयर कर सकते हैं कहानी, वो अपनी कहानी शेयर कर सकते हैं। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही, बट प्लीज़ इसके बाद अगर आप लाइक करें, इसको शेयर करें और सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक को। Thank you very much.